हेलो फ्रेंड, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Educative Point चैनल में। आज हम इस लेक्चर video में Mahajanapada तथा मगध साम्राज्य का उत्कर्ष को देखेंगे, तो आप जुड़े रहिए video के साथ। जैसा कि हम लोगों ने पिछली video में वैदिक काल को पढ़ा था, जिसको हम लोगों ने दो भाग में बांटकर देखा था, ऋग्वैदिक काल तथा उत्तर वैदिक काल, जिसका पीरियड 1500 से 1000 था और उत्तर वैदिक काल का 1000 से 600 बीसी। अगर आप लोगों ने वैदिक काल वाला video नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके वो video चेक करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल रखा है। तो हम लोग ऋग्वैदिक काल में देखते हैं कि उस समय जो समाज थी पूरी तरह कबीलाई थी, आर्थिक स्रोत का मुख्य आधार पशुपालन थी और उस काल की प्रशासनिक की जो सर्वोच्च इकाई थी वो जन थी, जो बहुत सारे कबीलाई मिलकर बनते थे। वहीं उत्तर वैदिक काल आते आते, जिसका पीरियड 1000 से 600 ईस्वी पूर्व था, बहुत से बदलाव देखे जाने लगे। उनका भौगोलिक क्षेत्रों का विस्तार होने लगा, कृषि की प्रधानता बढ़ी, साथ ही भूमि की अवधारणा सामने आई और प्रशासनिक इकाई में भी बदलाव देखा जाने लगा। अब बहुत सारे जन मिलकर जनपद कहे जाने लगे। वहीं इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं तो लगभग 600 से 800 बीसी तक बदलाव की रफ्तार और बढ़ गई और एक नया दौर शुरू हुआ। और इस काल की बदलाव का मुख्य कारण लोहे का प्रयोग था, जो ऐतिहासिक क्रांति लाया, जिसे ही हम लोग Mahajanapada के नाम से जानते हैं। लोहे के प्रयोग से महाजनपद काल में आर्थिक क्षेत्र में बहुत से बदलाव आए और आर्थिक क्षेत्र के बदलाव से उसके सामाजिक क्षेत्र, धार्मिक क्षेत्र और राजनीतिक क्षेत्र में भी बदलाव देखा जाने लगा। तो आर्थिक क्षेत्र में बदलाव कैसे आया वो देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि लोहे के प्रयोग से जंगल काटा गया और जंगल काटने में आसानी हुई, अतः जिससे कृषि योग्य भूमि तैयार हुआ और भूमि का विस्तार हुआ, जिससे कृषि अधिशेष बढ़ी और साथ ही व्यापार की गत-, गतिविधियां में बढ़ोतरी हुई। लोहे के प्रयोग न केवल उसके, अ, अ, राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्र में बल्कि प्रशासनिक क्षेत्र में भी परिवर्तन लाया। प्रशासन की जो सर्वोच्च इकाई थी अब महाजनपद बना, जो बहुत सारे जनपद मिलकर बनते थे और बहुत सारे नगर एवं महानगर अस्तित्व में आए। राजकीय मुद्रा का प्रयोग शुरू हुआ और साथ ही लेखन प्रणाली का भी विकास हुआ और इस प्रकार 16 महाजनपद अस्तित्व में आए, जो इस प्रकार हैं। अब हम लोग 16 महाजनपद को देखते हैं तो 16 महाजनपद में पहल, पहला आता है वज्जी, जिसकी राजधानी थी वैशाली, जो वर्तमान में उत्तरी बिहार का क्षेत्र पड़ता है। दूसरा था काशी, जिसकी राजधानी वाराणसी थी। और तीसरा था कुरु, जिस, जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी, जो वर्तमान में मेरठ तथा दक्षिण पूर्वी हरियाणा वाला क्षेत्र पड़ता है। चौथा था अंग, जिसकी राजधानी थी चंपा, जो भागलपुर और मुंगेर का एरिया पड़ता है वर्तमान में। पांचवा है कौशल, जिसकी राजधानी श्रावस, श्रावस्ती थी, जिसके जो वर्तमान के क्षेत्र फैजाबाद मंडल में पड़ता है।
छठा था वत्स, जिसकी राजधानी कौशाम्बी थी, जो वर्तमान में इलाहाबाद के आसपास वाला एरिया पड़ता है। सातवां था अवंती, जो जिसकी राजधानी उज्जैन तथा महिष्मती थी। अवंती को दो भाग में, उत्तरी और दक्षिणी भाग में बांटा गया था। आठवां था मगध, जिसकी राजधानी राजगिरी थी और या गिरिब्रिज भी थी, जिस जो वर्तमान में दक्षिणी बिहार, पटना, गया के आसपास वाला एरिया पड़ता है। नौवां था गंधार, जिसकी राजधानी तक्षशिला था, वर्तमान में पेशावर तथा रावलपिंडी पाकिस्तान के एरिया में पड़ता है। दसवां था सूरसेन, जिसकी राजधानी मथुरा, और ग्यारहवां था कंबोज, जिसकी राजधानी राजपुर या हटक, जो वर्तमान में कश्मीर में पड़ता है। बर्मा था मत्स्य, जिसकी राजधानी विराटनगर था, वर्तमान में अलवर और भरतपुर का क्षेत्र। तेरहवां था अस्मक, जिसकी राजधानी पोतन या पोटिल, जो वर्तमान में वर्तमान में आंध्र प्रदेश का एरिया पड़ता है। चौदह था मल, जो जिसकी राजधानी कुशीनारा था और जो वर्तमान में देवरिया और गोरखपुर का एरिया का क्षेत्र पर पड़ता है। और पंद्रह था चेंदी या चेती, जिसकी राजधानी सुक्तिमती था, जो आधुनिक में, जो अभी के समय वर्तमान में बुंदेलखंड का एरिया पड़ता है। सोलह था पंचाल, जिसको दक्षिणी और उत्तरी भाग में बांटा गया था और जिसकी राजधानी अहिक्षेत्र और कम्बीपल था और जो वर्तमान में बरेली, रामनगर और फर्रुखाबाद एरिया में पड़ता है। इन सोलह महाजनपदों में वज्जी तथा मल में गणतांत्रिक व्यवस्था थी, बाकी सब महाजनपदों में राजतांत्रिक व्यवस्था थी। छठी शताब्दी में भारत के राजनीतिक इतिहास में सोलह महाजनपदों के बीच प्रभुत्व के लिए संघर्ष हुआ और अतः इन सोलह महाजनपदों में चार सबसे शक्तिशाली महाजनपद उभर के आए, जिनमें से पहला है कौशल, वत्स, अवंती तथा मगध।
और इन चारों शक्तिशाली राज्यों में मगध साम्राज्य सबसे शक्तिशाली साम्राज्य बनकर उभरा। तो अब हम लोग मगध साम्राज्य का उदय का क्या कारण था वो देखेंगे नेक्स्ट video में। इस video में हम लोगों ने महाजनपद को cover किया। तो I hope कि ये video आप लोग को अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो please like करें, share करें और subscribe करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।